नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग को निफ्टी फिफ्टी में फिर से 250 पॉइंट से ऊपर का गिरावट हम लोग को देखने को मिला है और एज एक्सपेक्टेड हम लोग को ये गिरावट देखने को मिला है। और लास्ट में हम लोग चार स्टॉक भी देखेंगे कि हम लोग क्या आगे कोर्स ऑफ एक्शन रखना है और हम लोग निफ्टी फिफ्टी की गिरावट के रीज़न को भी देखेंगे और आगे हम लोग को कैसे हम लोग को प्रोसीड करना है, क्या करना है, वो सब हम बात करेंगे, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहें। और market में गिरावट का रीज़न ये निकाला जा रहा है कि ओमिक्रॉन केसेस बढ़ते जा रहा है ऑल ओवर the world, खासकर यूरोपियन कंट्रीज़ में हम लोग को ज़्यादा केसेस देखने को मिल रहा है। और सेंट्रल बैंक्स, जो यूरोपियन सेंट्रल बैंक्स जनरली हैं, वो भी अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ा रहे हैं। इस कारण से market में एक काला बादल छाया हुआ है। इस कारण से हम लोग को लगातार थोड़ा साइडवेज और फिर गिरावट का दौर हम लोग को देखने को मिल रहा है। और सबसे मेन रीज़न market की गिरावट का माना जा रहा है दोस्तों, वो है third wave of corona virus, जो बहुत सारे कंट्रीज़ में हम लोग को देखने को मिल रहा है। जैसे यूके, साउथ कोरिया, ये सब में फ्रेश केसेस बढ़ते जा रहे हैं और यूएस में भी लगातार हम लोग को शार्प इंक्रीज देखने को मिल रहा है इन्फेक्शंस में। तो इससे ट्रेडर्स फियर कर रहे हैं कि आगे बहुत सारे रिस्ट्रिक्शन हो सकता है, लॉकडाउन हो सकता है, इस कारण से ग्लोबल सेंटीमेंट थोड़ा निगेटिव है। और सेकेंड रीज़न बताया जा रहा है बैंक ऑफ इंग्लैंड, जो कि एक ग्लोबल सेंट्रल बैंक है, उसने थोड़ा इंटरेस्ट रेट भी हाइक किया है 0.15 परसेंटेज पॉइंट्स का, जो कि करीब 0.25% है। और इस बात का हमने पहले भी डिस्कशन किया है दोस्तों कि प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा था निफ्टी फिफ्टी में। तो ऐसे सिचुएशन में हम हर बात बताते हैं कि अगर प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चले तो यहाँ पे F I Is, D I Is का सेलिंग आता है। तो एफ I Is ने तो बहुत ही हैवी क्वांटिटी में सेल किया है, लेकिन डी I Is और रिटेलर्स थोड़ा होल्ड करके चल रहे हैं, थोड़ा बाइंग भी कर रहे हैं। इसके कारण market स्ट्रेट फॉल नहीं कर रहा है। हम लोग को लगातार फॉल देखने को मिल तो ज़रूर रहा है, लेकिन स्ट्रेट फॉल नहीं है। तो इस एरिया में हम बोले थे दोस्तों कि अगर थोड़ा कंसोलिडेशन हो रहा है तो आप लोग कुछ NIFTYBEES में एसआईपी कर सकते हैं। तो अगर यहाँ पे किए होंगे तो इस गिरावट में अब हम लोग को खरीदारी नहीं करना है। अब हम लोग को अगला टारगेट लेना है, प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आता है, यहाँ पे आएगा तो हम लोग और भी बाई करेंगे। तो जो हमारा मेथड आता है कि हम लोग कब buy करना पसंद करते हैं, हम लोग buy करना पसंद करते हैं, बेस्ट होता है 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब, या उससे भी अच्छा होता है प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के नीचे चले। तो अभी फ़िलहाल हम लोग को निफ्टी फिफ्टी में लगातार गिरावट का दौर हम लोग को देखने को मिल रहा है, तो इसलिए हम लोग डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग ज़्यादा नहीं करेंगे NIFTYBEES और इंडेक्स फंड में। तो यहाँ पे हम लोग कुछ बाई करके चलने के लिए बोले थे, बाई कर लिए होंगे तो ठीक है, नहीं तो अब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज पे आने वाला है, तो वहाँ पे हम लोग अगर सपोर्ट लेते हुए दिखता है तो वहाँ पे ऐड कीजिएगा, लेकिन अभी फ़िलहाल हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे।
तो हमारा पहला स्टॉक है दोस्तों Dixon टेक्नोलॉजीज। Dixon टेक्नोलॉजीज के बारे में बात करें तो एलईडी टीवी और भी बहुत सारा इलेक्ट्रॉनिक्स इक्विपमेंट बनाने वाली शानदार कंपनी है। तो Dixon टेक्नोलॉजीज में भी हम लोग देख रहे थे बहुत ही दिनों से इसमें बुलिश मोमेंटम था और प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा था। तो हम इसी सिचुएशन पे बोलते हैं कि अगर प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चला जाए और डिस्टेंस बहुत ही ज़्यादा हो जाए तो कुछ हम लोग को प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। मान लीजिए टेन स्टॉक है तो थ्री फोर क्वांटिटीज़ हम लोग को निकाल लेना चाहिए, प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। तो लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर वीकली चार्ट पे प्रॉफिट बुक करते हैं और डेली चार्ट पे short term investor profit book कर सकते हैं। तो अभी हम लोग Dixon टेक्नोलॉजीज में देख रहे हैं अभी भी प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा है और हम लोग को ट्रिपल टॉप जैसा भी दिख रहा है। तो ट्रिपल टॉप एक बेरिश सिग्नल है और भी प्राइस नीचे आ सकता है, तो इसलिए हम लोग वेट करेंगे। पहला हम लोग एंट्री और भी बढ़ाएंगे अपना 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में। अगर और भी नीचे आता है दोस्तों तो हम लोग नीचे का पिवट देखते जाएंगे और अपना एसआईपी करेंगे। लेकिन इस बात का हम लोग ख्याल रखेंगे कि डाउन ट्रेंड में हम लोग ज़्यादा एवरेजिंग नहीं करेंगे। डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग कीजिएगा तो माइनस ट्वेंटी परसेंट तक उसी स्टॉक में चला जाएगा, इसलिए डाउन ट्रेंड में हम लोग को ज़्यादा एवरेजिंग नहीं करना है। पहले हम लोग को 200 डेज के करीब में कुछ बाई करके चल लेना है, उसके बाद हम लोग नीचे का पिवट देखते जाएंगे। और बात करें हम लोग वीकली चार्ट पे भी देख लेते हैं तो वीकली चार्ट पे भी हम लोग को प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा है और थोड़ा स्पेस ज़्यादा हो गया है, इस कारण से थोड़ा करेक्शन आ सकता है। तो पहले हम लोग वेट करते हैं, इस पिवट पे अगर आता है और डेली चार्ट पे हम लोग को 200 डेज के मूविंग एवरेज पे आ जाता है तो हम लोग क्वांटिटी ऐड करेंगे। लेकिन अभी फ़िलहाल हम लोग Dixon टेक्नोलॉजीज में कोई बाई नहीं करेंगे। अगर पहले से नीचे के प्राइस पे खरीदे हुए हैं तो कुछ प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। और हमारा अगला स्टॉक है दोस्तों Polycab. बहुत ही क्वालिटी इलेक्ट्रिक वायर्स बनाने वाली कंपनी है और भी बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट बनाता है। तो बहुत ही शानदार रिटर्न भी दिया है पास्ट में। तो इसमें हम लोग क्वालिटी स्टॉक है तो कुछ एंट्री हम लोग बना सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल हम लोग देख रहे हैं चार्ट पे तो एक जगह हम लोग को मल्टीपल रिजेक्शंस देखने को मिल रहा है। तो इस हॉरिजॉन्टल लाइन पे हम लोग देख रहे हैं लगातार हम लोग को वहीं से प्राइस रजिस्टर होते हुए दिख रहा है। तो हम बोले थे यहाँ पे आप लोग प्रॉफिट बुक कर लें, यहाँ पे भी प्रॉफिट बुक करने के लिए बोले थे। तो अगर जो किए होंगे अच्छी होगा बात, अगर नहीं किए होंगे तो और भी प्राइस अभी नीचे आ सकता है। तो अभी हम लोग वेट करेंगे, इसमें कोई एंट्री हम लोग को फ्रेश नहीं लेना है। ऐसा नहीं कि दो तीन दिन फॉल किया है तो हम लोग बाई करेंगे। तो बहुत ही रॉन्ग कॉन्सेप्ट है दोस्तों ये कि एक दिन के फॉल में हम लोग बाई करते हैं। तो कभी भी हम लोग को एक दिन के फॉल में हम लोग को बाई नहीं करना है, पहले हम लोग को वेट करना है, 200 डेज के मूविंग एवरेज पे आने दीजिए, तब हम लोग बाई करेंगे। और फिर और भी नीचे आता है तो हम लोग नीचे का पिवट देख के और भी अपना क्वांटिटी बढ़ाएंगे, लेकिन बार बार डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करना है। तो Polycab में हम लोग को फिलहाल कोई बाई नहीं करना है, अभी इसको वॉच लिस्ट में भी नहीं रखना है।
और हमारा अगला स्टॉक है Relaxo. क्वालिटी स्लीपर्स और सैंडल्स बनाने वाली शानदार कंपनी है और बहुत ही पास्ट में बहुत ही शानदार रिटर्न भी दिया है। तो इसमें तो हम लोग बना सकते हैं एंट्री, लेकिन लेकिन फ़िलहाल हम लोग देख रहे हैं कि प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर जाता है और इस पिवट पे इसको रेजिस्टेंस भी मिलता है। तो इसलिए हम लोग बोलते हैं पिवट लाइन भी आप लोग लगा के चलिए, क्योंकि ये आपको सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताएगा। अगर प्राइस अपवर्ड मूवमेंट करते रहेगा तो प्राइस को रेजिस्टेंस देता है पिवट लाइन। तो अभी इसमें देख रहे थे बहुत ही बुलिश मोमेंटम कुछ दिनों से चल रहा था और प्राइस इस पिवट पे रेजिस्टेंस लेके पुल बैक बढ़िया सा लिया है। तो अभी फ़िलहाल इसमें अभी और भी वेट कर लें, क्योंकि 20 का लाइन नीचे की तरफ इंक्लाइंड है और भी डिक्लाइन हो सकता है और इस पिवट या 200 डेज़ के लाइन पे भी आ सकता है। तो इसमें अच्छा अपॉर्चुनिटी आने वाले दिनों में मिलेगा, तो चैनल पे अपडेट भी करेंगे Relaxo बाइंग का लिस्ट में रखे दोस्तों। लेकिन अभी फ़िलहाल हम लोग इसमें बाई अभी नहीं करेंगे, क्योंकि प्राइस अभी 200 डेज़ के करीब अभी नहीं आया है, इसके करीब आने दीजिए तब हम लोग बाई करेंगे। और वीकली चार्ट पे भी देख लेते हैं तो ट्रेंड का कंफर्मेशन हम लोग को मिलेगा कि लॉन्ग टर्म ट्रेंड कैसा है। तो लॉन्ग टर्म ट्रेंड हम लोग देख रहे हैं बुलिश मोमेंटम है, तो प्राइस अभी और भी कंटिन्यू कर सकता है और नहीं तो अगर 20 का लाइन ब्रेक होता है तो अगला पिवट तक आ सकता है, क्योंकि मार्केट ग्लोबल कंडीशन और निफ्टी का कंडीशन थोड़ा सही नहीं है, तो ब्रेकआउट नीचे की तरफ ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। तो इसलिए Relaxo में अभी फ़िलहाल हम लोग वेट एंड वॉच करेंगे, अभी कोई फ़िलहाल एंट्री नहीं करें और ना ही एवरेज करें। और हम लोग को डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग नहीं करना है, क्योंकि डाउन ट्रेंड में एवरेजिंग करने से बहुत ही ज़्यादा निगेटिव चला जाता है, इसलिए पैनिक नहीं करना है। क्वालिटी स्टॉक में डरना नहीं है, मौका मिलने पे हम लोग को बाई करना है, आगे का ज़्यादा हम लोग को चिंता नहीं करना है, market fall करेगा क्या होगा। और हमारा अगला स्टॉक भी बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है, IEX, एक सर्विस बेस्ड कंपनी है, एक्सचेंज का काम करता है, पावर कंपनीज के लिए इलेक्ट्रिसिटी यूनिट ट्रेड होता है। तो इसको भी आप लोग अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल इसमें भी हम लोग देख रहे हैं यहाँ पे रेजिस्टेंस है और उसी की रेजिस्टेंस से प्राइस फिर से नीचे आने का कोशिश कर रहा है। बहुत ही बुलिश मोमेंटम था IEX में और करीब 300% का रिटर्न दिया है पिछले वन ईयर में। तो इसमें थोड़ा करेक्शन और भी हो सकता है, इसलिए फ़िलहाल हम लोग बाई करके नहीं चलेंगे। प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से थोड़ा दूर चल रहा है और डिस्टेंस ज़्यादा है, तो इस कारण से हम बोलते हैं यहाँ पे F I S D I S का सेलिंग आता है। तो इसमें फ़िलहाल हम लोग कोई बाय नहीं करेंगे और जैसे ही प्राइस 200 डेज़ के करीब आता है तो अपने क्वांटिटी को बढ़ाएंगे। लेकिन IEX में हम लोग ऐसा नहीं कि एक दिन फॉल किया है तो बाई करेंगे, डाउन ट्रेंड में भी एवरेजिंग नहीं करना है। पहले हम लोग को नीचे का पिवट देखना है, अगर जिस पिवट पे सपोर्ट लेगा तो वहाँ पे बाई करेंगे, नहीं तो हम लोग वेट करते हैं 200 डेज़ के मूविंग एवरेज पे आने का।
और वीकली चार्ट पे भी देख लेते हैं, वीकली चार्ट पे भी हम लोग को बुलिश मोमेंटम दिख रहा है और IEX का लिस्टिंग उतना ज़्यादा पुराना नहीं है। हम लोग देख रहे हैं तो वीकली चार्ट पे भी प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा है। तो इसी कारण हम बोले थे यहाँ पे कुछ आप लोग प्रॉफिट बुक कर लें, क्योंकि प्रॉफिट बुक करना भी बहुत ज़रूरी होता है। नहीं तो अगर मान लीजिए स्टॉक अगर यहाँ से 20 परसेंट ट्वेंटी फाइव परसेंट फॉल कर जाता है तो आपका बहुत ही बड़ा गेन इरोड हो जाएगा। तो इसलिए हम लोग को समय समय पे कुछ प्रॉफिट भी बुक करना है और फिर से जब री एंट्री मिले तो और भी अपना क्वांटिटी को बढ़ाना है। ये हर बड़े इन्वेस्टर करते हैं। तो IEX में हम लोग को फ़िलहाल कोई बाइंग नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ज़्यादा दूर चल रहा है। ऐसे सिचुएशन में हम लोग बाई करके नहीं चलते हैं क्योंकि इसमें गिरावट आने की संभावना ज़्यादा होता है। तो इसलिए पहला हम लोग वेट करेंगे 200 डेज के करीब अगर कुछ क्वांटिटी ऐड करना होगा तो हम चैनल पे अपडेट भी कर देंगे, लेकिन फ़िलहाल हम लोग इसमें बाई नहीं करेंगे। और नीचे आएगा तो और भी अच्छा है, क्योंकि क्वालिटी स्टॉक जितना मात्रा में और जितना नीचे के प्राइस पे आप खरीदिएगा लॉन्ग रन में उतना ही फ़ायदा मिलता है। तो इसलिए IEX बहुत ही क्वालिटी स्टॉक है, अगर है तो होल्ड करना है, डरना नहीं है। तो वीडियो आपको कैसा लगा है दोस्तों? अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। चलिए thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।